सर मैं आपका धन्यवाद करता हूँ कि आपने मुझको जो दिल्ली की नई ब्लैक एक्साइज पॉलिसी है उस पर बोलने का मौका दिया है और मैं आपसे विंती करना चाहता हूँ कि मुझे इसके उपर में आप अपना पूरा समय दें जहाँ पर ये पार्लेमेंट है दिल्ली में राश्टर राजधानी में जहाँ पर हम लोग सभी सेशन वे रहते हैं वहाँ की जनता के साथ में एक अन्याय हो रहा है जब हमने सेकेंड वेव देखी थी और मार्च और जुलाई के बीच में दिल्ली में 25,000 मोत हुई जब दिल्ली की सरकार उनको अक्सीजन नहीं दे पाई तब दिल्ली की सरकार एक नई पॉलिसी बनाने में व्यस्ट थी एक नई एक्साइस पॉलिसी आई है मैं आपको इसकी डेट बताना चाहता हूँ आपको हिरानी होगी पूरे सदन को हिरानी होगी एक जुन दो हजार इकिस को दिल्ली के मुखे मंत्री एनाउंस करते हैं कि दिल्ली के घरों में शराब की होम डिलिवरी दी जाएगी जब दिल्ली के लोग मर रहे थे देश के लोग मर रहे थे कोविड में और 28 जून को दिल्ली में नई एक्साइज पॉलिसी का टेंडर फ्लोट होता है और दिल्ली को 32 जून में बाट दिया जाता है और बड़े बड़े देश के जो बड़े बड़े प्लेयर हैं वो दिल्ली में 300-300 करोड रुपे का टेंडर लेते हैं 2012-2013 में दिल्ली का excise revenue था 3,000 करोड रुपया 12,17 में हुआ 5,000 करोड रुपया 19,20 में हुआ 6,000 करोड रुपया और अब दिल्ली सरकार का 10,000 करोड का target है इस excise policy से क्या इस सरकार और दिल्ली का मुख्य मंंतरी जब पूरी दिल्ली जूज रही है COVID से क्या वो एक शराब की पॉलिसी बनाने में वेष्ट हो सकता है क्या एमेरजन्सी जैसी स्थिती में एक दिल्ली का मुख्य मंत्री अपना रेवेन्यू कैसे बड़े शराब से क्या वो इसके बारे में सोचता है क्या जो मुख्य मंत्री नशा जो अपने बच्चों के लिए नहीं सोच सकता क्या वो दिल्ली के बच्चों के लिए सोच सकता है एक तरफ सो पंजाब में जाकर बोलते हैं मैं नशा बंदी करूँगा और एक तरफ दिल्ली में नशे को बढ़ाने का काम कर रहे हैं क्या क्या इससे घरेलू हिंसा नहीं बढ़ेगी 2021 में दिल्ली में 2047 घरेलू हिंसा की घटना हुई थी सर जी सर मैं आपको ये पॉलिसी के बारे में दो तिन बिंदू बताना चाहता हूँ जो बच्चों की उमरे वो 25 से 21 कर दी गई है कि अब बच्चे बिल्कुल कॉलिज में जाते हुए भी शराप पी सकते हैं रात को ठेका तीम बज़े तक खुलेगा दिल्ली में और दिल्ली में पिंक बार खोले जाएंगे महिलाओं के लिए और रात को बारा बज़े से तीम बज़े तक महिलाओं पेंगी तो 30% का डिसकाउंट मिलेगा जो दिल्ली के गाउं हैं कॉलनिया हैं जो दिल्ली के नॉन कंफर्मिंग जोन हैं जो कमर्शल एरिया नहीं है वहाँ पर भी ठेके खोले जाएंगे सर दिल्ली के मुख्य मंतरी में वाइदा किया था साफ पानी देने का मगर आज दिल्ली का मुख्य मंतरी शराब दे रहे है दिल्ली की जंता को अगर यहाँ पर भगवन मान नहीं बैटे वो तो बड़े खुश होंगे इस पॉलिसी से मगर दिली की जनता मर रही है दिली की जनता रो रही है दिली के मुख्यमंत्री ने कहा था मैं दिली में पांच सो ने स्कूल बनाऊंगा मैं पचास ने कॉलिब अगर एक भी नया कॉलिब